नमस्कार बच्चों गूड मॉर्निंग आज हम लोग दो टर्न रेशियो का हो गया है बच्चों दो टर्न में पहला टर्न था रेशियो के बेसिक कोश्चन का और आज जो टर्न है पहला टर्न था रेशियो के बेसिक कोश्चन का फिर दूसरा टर्न था उसमें हम लोगों ने एक इस्थान से मुवमेंट अलग अलग इस्थान से मुवमेंट इस टाइप के सवाल और एवरेज स्पीड तीन तरह के सवाल हम लोगों ने कल देखे थे अगर नहीं देख पाया हो बच्चों तो वो वीडियो सेव्ड हैं उसे देख लेना ठीक है आज हम लोग जो है टाइम और टाइमेंड डिस्टेंस का जो सबसे कठिन पार्ट होता है जिसके लिए बहुत सारे किताबें या सरजी लोग फार्मूला लगाते हैं कभी नहीं लगाना पड़ेगा तुम्हें बहुत बड़ा पार्ट रेशियो जिसाल हो जाएगा और हम तुम्हें उसमें पहले ऐसे पहचानेंगे की रेशियों से साल होगा की नहीं होगा यह सब चीजें पहले समझते हैं और फिर चार तरह के रेशियों में जो कोशन बनते हो क्या है यह समझते हैं बच्चों है ना तीन-चार टर्न तक यह चलेगा बच्चों बहुत अच्छे-च्छे सवाल जितना तोही रेशियों का कठी वाला पार्ट है वो सब करस्ब रेशियों से सॉल और मजा आएगा तुम्हें वास्तों में समझा ले जाएंगे हंड़ड़ पर संट हैना हम तुम्हें इतने आसाने से समझाएंगे कि तुम्हें तुमें निश्ची दूफ से अपनी पूई ताकत नगाएंगे कि तुम्हें समझ जाए ठीक है तो आप चलो कोश्चन होंगे इसमें यह सब कोश्चन है बच्चो नहुंकर अगे हैं तो यह हाँ दस डूरी डिस्टेंस बराबर चाल गुणे समय ठीक बच्चों हम तुम्हें दो तरह से समझाएंगे एक मैत की तरह समझा देंगे और एक फिर बिना मैत के समझा देंगे हो नहीं सकता कि समझ में ना है तो देखो दूरी बराबर चाल गुणे समय ठीक बच्चों अच्छा अब बताओ अगर चाल जादा होगी तो दूरी भी जादा होगी अगर समय जादा होगा तो भी दूरी जादा होगी तो हम दो बाते कह सकते हैं एक तो यह कह सकते हैं कि दू दूरी प्रकोशनल टू चाल है और दूसरा कह सकते हैं दूरी प्रकोशनल समय समानुपाती चाल के हैं और समानुपाती समय के कह सकते हैं बच्चो अच्छा अब चराएक छोटी सी बास समझो कि अगर अगर समय फिक्स है अगर समय फिक्स है समय फिक्स है फिक्स का मतलब क्या बच्चो बराबर है समय फिक्स है का मतलब क्या बच्चो बराबर है तब मान लो A की चाल 40 km पर आर है और B की चाल 50 km पर आर है ठीक बच्चो और समय फिक्स है दोनों का समय मान लो 2-2 घंटे है तो अब बताओ बच्चो अगर 4, 40, 50 की है और दोनों का समय फिक्स है तो अगर हम यहां से दूरी का रेशियो निकाले तो क्या बनेगा बच्चो 40 गुणे 2 और 50 गुणे 2 यह बन जाएगा यह बन जाएगा न 40 गुणे 2 और 50 गुणे 2 यह 2 से 2 कैंसिल हो जाएगा तो बोलो बच्चो दूरी का रेशियो भी क्या बना बताओ 4 और 5 का बना समझ गे तो चाल का भी रेशियों क्या बन रहा था बच्चों। चार और पांच का, समय दोनों जगा बराबर था, तो दूरी का भी रेशियों क्या बना, बताओ? वही बना, चार और पांच का, है न? ऐसे भी समझ सकते हैं, अरे भाई, दो लोग अगर 4050 की चाल से चल लहे हैं तो अगर एक गंटे दो गंटे या जाहिज इतने गंटे बराबर समय तक चलेंगे तो दूरी भी तो 4050 की होगी बच्चों है न तो यह हमने एक्जांपल से बताया और गडित में तुम इसी तरह से समझ सकते थे कि चाल जो है दूरी प्रोपोर्शनल तो चाल और दूरी प्रोपोर्शनल टू समय क्या सकते हैं अब बताओ इसी एक्जांपल से हम एक रूल बना सकते हैं क्या कि अगर समय फिक्स है अगर समय फिक्स है तो बोलो अगर चाल का रेशियो अगर समय फिक्स है और चाल का रेशियो ए और बी गिवन है चाल का रेश सब्सक्राइब नियुक्स टो क्या होगा बच्छों दूरी का रेशियो की दूरी का रेशियो भी फोगा कब ऐसा कैसे देखों यह तो पूरी एक मिलें बता देंगे समय अगर सब्सक्राइब तब तब अगर चाल का रेशियो ये भी है तो दूरी का रेशियो भी ये भी होगा बच्चो समय फिक्स होना चाहिए कैसे अगर एक की चाल 40 है एक की चाल 50 है तो दूरी 4-5 कब होगी जब यहां पे समय 2 घंटे या 3 घंटे या 4 घंटे बराबर होना चाहिए बच्चो तभी लेकिन अगर अगर यह कहा जाए कि एक की चार 40 है और पचास यह फांच घंटे चला यह दो घंटे चल आब बताओ पच्छों इसकी दूरी कितनी हो जाएगी गजाएगी तिक ना बच्चों समझ गया ना तो अब बताओ अगर समय fix है तभी तभी कह सकते हैं कि चाल का रेशियो अगर A b है तो दूरी का रेशियो भी क्या होगा बच्चों A b होगा and vice versa and vice versa मतलब क्या बच्चों कि vice versa कि इसे कहते हैं जिसका विपरीत परडाम भी सही हो है जिसका विप्रीट परड़ाम भी सही हो मतलब क्या कि अगर समय फिक्स है सुनना बच्चों सुनना बच्चों बहुत काम आएगा यह बहुत बढ़िया बढ़िया सवाल सवाल होंगे तुम्हें सवाल कितने बढ़िया है और यही जो आल इंडिया लेबल के लोगों ने कहीं से बताया है हम उससे बहतर बताएंगे बच्चों को तो देखो यह एक नियम हो गया बच्चों कि दूरी अगर समय फिक्स है तो चाल का रेशियो भी होगा एंड वाइस वर्सा मतलब क्या कि अग चाल का रेशियो यह भी होगा और अगर चाल का रेशियो भी है तो दूरी का रेशियो भी होगा इसी को हम कहते हैं वाइस वर्सा यह समझ में आगया बच्चों इसके आगे चले अब इसी में फिर से एक नियम हुआ बच्चों एक नियम क्या हुआ कि अगर समय फिक्स है अ A, B होगा, यह हुआ बच्चों, दूरी का रेशियो भी A, B होगा, अच्छा, इसी तरह से दूसरा नियम देखो, अगर चाल फिक्स है, ठीक बच्चों, अगर चाल फिक्स है, तब क्या होगा, तब अगर समय का रेशियो A, B है, तब चाल का रेशियो भी A, B होगा, बच्चो जैसे पिछला वाला वैसे यह चाल अगर फिक्स है तो जो जितने समय तक एक्जामपल सा समझो बच्चो ओर वी दो लोग हैं दोनों की चाल पचास किलोमीटर पर आरहे है ठीक बच्चो ओर एक का समय दो घंटे और एक का समय तीन घंटे अब बताओ अगर दूरी कहा तो 50 गुणे 2 और 50 गुणे 3, 50 से 50 गड़ जाएगा तो बोलो अगर चाल फिक्स है बराबर है तो जो जितने समय तक चलेगा उतनी ही दूर चलेगा simple है वेटा ना तो बोलो समय अगर चाल fix है तो समय का ratio अगर e, b है तो चाल का भी ratio क्या होगा बच्चो a और b होगा और इसमें भी and vice versa मतलब अगर चाल दिया है तो चाल अगर e, b है तो समय का ratio समधर बच्चो चाल fix है तो यह थोड़ा सा दूरी यहां लिखे दें चाल fix है बच्चों तो समय का ratio अगर a b है तो दूरी का भी a b होगा और इसका उल्टा बच्चों कि अगर दूरी का a b है तो समय का भी a b होगा सब लोग समझ गए ये दूसरा नियम हो गया ठीक है ना ये दूसरा नियम हो गया ये यहां पर लिख दे रहे हूं ये दो नियम हो गया बच्चों ठीक है ये example था ये मिठा दे रहे है और तीसरा case तीसरा case क्या हो गया बच्चों तीसरा case अभी तक क्या-क्या fix था पहले case में समय fix था और दूसरे केस में चाल फिक्स था तो जो अगर समय फिक्स है तो जो चाल है वही दूरी होगा और अगर चाल फिक्स है तो जो समय है वही दूरी होगा ठीक ना बच्चों? अच्छा अब इसका तीसरा रूल देखो तीसरा रूल देखो बच्चों तो अब अगर दूरी फिक्स है तब क्या होगा तो देखो चाल बराबर दूरी बटे समय इसी तरह से समय बराबर दूरी बटे चाल बोलो बच्चों तो यहां से हम क्या कह सकते हैं की चाल और समय का संबंळ दुश्मनी का है यहां से कह सकते हैं डो wonders 할ie abnormally proportional तू है कह सकते हैं समय और चाल जुई है इक दूसरे के nine were गीं समान उपाती है कह B का है तब समय का रेशियो समझ रहे हो ना बच्चों जिसका चाल ज्यादा होगी उसका समय क्या और गिवन है और समय का पूछा जाएगा तो इसका पोजिट होगा और इसी तरह से ध्यानकना बच्चों कि दो टर्म अगर हैं दो टर्म अगर हैं तो चाल का रेशियो अगर ए भी है तो दूरी का भी ए होगा लेकिन अगर तीन टर्म हो जाएंगे A, B, C तो समय का रेशियो ध्यानकना बच्चों यहां पर दो टर्म है तो हम सीरे पलट सकते हैं लेकिन तीन टर्म अगर है तो जो सही तरीका है उससे पलटेंगे क्या करेंगे बच्चों समय करिए as a question paper में आ जाता है कई बार तो one upon a one upon b one upon c यह है अगर दो है तो सीरे पलट सकते हैं और तीन है तो इस तरह से पलटेंगे और यह नियम भी wise वर्षा में सही है मतलब अगर सुन लेना बच्चों दूरी fix है चाल दिया है तो यह समय होगा समय दिया होगा तो यह चाल हो जाएगा wise वर्षा में यह नियम सही है ठीक बच्चों आब बताओ तीन नियम हो गए ठीक बच्चों अब हमने इन तीनों नियमों को इन तीनों नियमों को एक और तरीके से एक में टॉर लगेगा बच्चों बहुत अच्छे से तुम्हें समझ्या जाएगा ना बिना मैत के समझ्या जाएगा अपने बच्पन को से देख करके बच्पन नहीं देखे होगे तो किसी और के बच्पन को देखके तुम सीख बता रहा है ना दूरी को मा समझो दूरी माा है है ना इनके दो बच्चे हैं अब बिल्कुल घरेलो एक्जम्पल बेटा दूरी माता जी है इनके दो बच्चे है एक का नाम चाल है एक का घर परिवार में होता है वैसे बताना यह दूरी माता जी है इनका काम है इन दोनों बच्चों का पालन पोजन करना है ना अब बता बच्चों पहला सवाल पहला सवाल कि अगर चाल सो रहा है चाल सो रहा है चाल नाम का जो बेटा है वो सो रहा है गड़ित में सोने को क्या कहे तो चाल अगर सो रहा है तो समय अगर ए से भी हो रहा है ए समझ लो खुस है और बी समझ लो दुखी है तो मा यानि दूरी क्या होगा बच्चों भी तो वैसे ही भी है करेंगी बेटा खुस तो माख खुस है न तो अगर समय सो रहा है तो माताजी का द्यान किस पर रहे चाल पर दो चाल अगर बच्चोंब हुआ, या ए बी सी और थिन बच्च trauma socialist लो तो यहाँ पर मां या दूरी का रेशियों भी क्या हो जएगा बता ऊपका हो अगर अगर समय सो रहा है तो जो चाल का रेशियों वही दूरी का रोगा दोनों बताओ अब बताओ, किसी घर में देख लो, अपने घर में तुम्हारे घर में अगर बच्चे हैं तो उनको देखो, कभी गौर करना है, दो बच्चे हैं एक घर में, अगर पांस साल के अंदर अंदर है तो अगर तुम देखो कि एक बहुत तेजी में खुस होके दोड़ता हुआ बा होगा ना बोलो तो अब यहां पर दो नियम बन गए तीसरा नियम क्या बना बेटा कि अगर मा सो रही है अब क्या होगा अगर मा सो रही है तब तो मार पीट होगी ना चालो समय में बोलो बेटा चाल मा सो रही है तो आप चालो समय लड़ेंगे तो अब क्या होगा मा का मतलब क्या बेटा दूरी अगर दूरी फिक्स है तो चालो समय की बीच मारपीड होगी तो बोलो बेटा अगर चाल बेटा इतना सा नियम है क्या पढ़ा हम लोगों ने बच्चो क्या पढ़ा ने बोलो रेशियो का नियम पढ़ा ठीक ना अच्छा अब सुनते जाना और साती साथ हम और एक क्या पढ़ा तुम लोगों ने सभी ने क्या पढ़ा बताओ कि अगर अगर समय फिक्स है तो जो चाल है वही दूरी है इसी तरह से अगर चाल फिक्स है अगर चाल फिक्स है तो जो समय है वही दूरी है और समय फिक्स है तो जो चाल है वही दूरी है यह हो गया और तीसरा नियम क्या बन गया बच्चों कि अगर दूरी फिक्स है तो चाल और समय का रिलेशन मारपीट वाला होगा यह पढ़ा हम लोगों ने अब इतनी पढ़ाई से के बाद एक पइंट और रह गया बच्चों इतनी हम लोग ने क्या पढ़ा तीन नियम पढ़ लिए अच्छा अब ये नोट कर ले न रेशियो कब यूज होगा ratio कब use होगा है ना कब use हो सकता है अकार्ट नियम है असंभव है कि कहीं भी ये नियम एक परसंट भी divert हो है ना दो चीजे ज़रूर होनी चाहिए एक term fix होना चाहिए एक term fix होना चाहिए बच्चों ratio से solve होगा की नहीं पहले ये पहचानोगे तब ही ना solve करोगे नहीं तो कमरे में क्या आवा जाएगी क्या रेशियो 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 तो जब आवा जब पहचानोगे तब ही solve कर पहोगे ना और पहचानोगे कैसे ये दो condition है बारवा पहचाने जोट नहीं पढ़कती है लेकिन अगर कभी दिसकसन हो कि क्यों रेशियो साल हो गया तो यह दो नियम है एक टर्म फिक्स होना चाहिए जितने सवाल जब सब एक टर्म का रेशियो दिया हो या बन सके दिया हो या बन सके रेशियो कभी यूज़ो पाएगा बच्चों एक टर्म फिक्स होना चाहिए अगर एक टर्म फिक्स नहीं है तब रेशियो नहीं लगेगा और एक टर्म का रेशियो या तो दिया हो और या बन सके ठीक ना यह दो नियम है अब यह दो नियम रेशियो कभ यूज होगा के लिए है और इसके लावा इससे पहले जो तीन पढ़े हम लोगने नियम क्यों जो रेशियों के रूल हो गए ठीक बच्चों अब अगले चार तक आज का मिला के चार यहां भी हम क्लियर नहीं हो सकता है पांच लग होंगे तो करीब सो से उपर सवाल चले जाएंगे अलग अलग देखने वाले बच्चों ना जो तुम्हें रेशियों से साल करोगे तो असंभव है कि तुम्हें ना समझ में आ जाए हैं इतने वराइटी के सवाल कराएंगे और शुरुवात में जानते हो कई सर्जी लोग स को कटिन कर देते हैं तो उस से वो इंप्रेस करते हैं लोगों कि तो कटिन करें ना अगर अगर किसी का दिमाग फिक्स है तो सभी का दिमाग तब अगर दिमाग को बची जगा बाटोगे तो नहीं अच्छा रहेगा हम शुरुवात में पर्जेंटेज वैल्यू को आसान करके तुम्हें पूरी बास समझाएंगे जब भी पढ़ाएंगे तो डिजिट बहुत सिंपल समझाएंगे परजेंटिज वैल्यू रखेंगे साथ प्रैक्टिस के सवालों में सब्सक्राइब करना तुम्हारा पूरा फोकस हो सिद्धान को सीखने में बच्छाने डिमाग पूरा-पूरा सीखने में चाएगा है ना तो छलो बहुत तो तीन सवाल पहले आले उसके बा कि यह कोई वीडियो देखना तुम्हें इस से बाहर नहीं मिलेगा ठीक है चलो पहला सवाल एक कार की चाल Altara किलोमिटर है घचने पर ठीक बठाप तो ये और ये हमने लिखा इसलिए कि तुम दोनों में समझ जो कि एक ही बात है ना परसेंटेस के फॉर्म में रेशियों के फॉर्म में अच्छा अब पूछ रहे तुमसे कार की प्रारंभिक चाल क्या होगी क्या सवाल है बच्चों पहले बीना पैंचलाए सौल करो फिल लि गई यह ना बच्चों तो एक बात यह तैह हुई कि जहां पहले जा रही थी वहीं अभी भी जा रही है तो बोलो बच्चों दूरी फिक्स है ठीक दूरी फिक्स है अच्छा दूसरा पॉइंट क्या बच्चों चाल का रेशियो चाल का रेशियो या तो दिया हो या बन सकत हो है ना चाल का रेशियो या तो दिया हो या बन सकता हो तो बोलो चाल का रेशियो थोड़ा सा इंडैकली दिया हुआ है किसी एक का रेशियो चाल का नहीं सोरी समय का चाल कर में तो कमी दी गई बच्चों समय का रेशियो चाहे यह फॉर्म हो चाहे यह फॉर्म बन सकता है न समय अगर यह फॉर्म है बच्चों तो क्या करोगे समय 25 बढ़ गया तो 100 था तो 125 बन गया अब बता बच्चों अगर ऐसे लिखाओगा तो इस तरह से कर लोगे और यह तो और असान हो गया चार था 5 हो गया 100 था 125 हो गया यानि क्या हो गया बेटा चार था 5 बन गया दूरी फिक्स है माता जी सो रही है समय चार से 5 हुआ तो बोलो बच्चों मारपीट वाला केज है ना बोलो बच्चों सब माता जी सो रही है तो अब चाल और समय में मारपीट पक्का है तो बोलो समय का अगर चार औू पांच का है तो č사를 का रिचियो क्या होगा बच्चों 5-szp आपसे रिशियो से साल का लोग हो गया एक टेर्म का रिचिय抱 ह Cemal पहले वाली और यहांपर कितनी कमी हुई यहांपर कितनी कमी हुई एक और वास्तों में कमी कितनी ओए अठारा की तो हम क्या कहेंगे बच्कों एक बराबर 18 एक बराबर 18 और हम से क्या पूच रहा है प्रारंभिक चाल तो बोलो बच्चो एक बराबर 18 तो 5 प्रारंभिक चाल हुई तो कितनी हो गई बच्चो 90 km प्राम ठीक ना दूरी fix है ठीक बच्चो जहाँ पहले जा रहा था वहीं अभी जा रहा है, समय का ratio before five हो रहा है, समझ के बच्चो ऐसे दिया होगे यह कहा हुझा समझ जाओगे अगर itu पांगर समय का ratioो शाल करी यह ना, यह देखा जाएगा चाल क्यों निकाला हम लोग ने करुछ चाल के बारे में जानकारी है भी कभी कभी पहली चाल दी गई होगी बच्चों कभी दूसी चाल का अंतर दिया होगा तो यहां क्या दिया है? कसे पतां चला अंतर? बड़ी या गहती? क्या होता है? अंतर अंतर कितना है बेटा एक एक बराबर अठारा है तो प्त बराबर जुए अगया तो बहुत काम की बात पता रहा रेशियो के तीन हो गए रेशियो कब लगे का दो करणीशन हो गई ना और रेशियो में चार सवाल होते हैं असंभब है कि पाँछवा हो रीचियों के चार सवाल होते हैं फेला पहला होगा बम जा आएका याद करा देंगी तुम्हेन swoją अन पहला होगा चीखता रेशियोओ मतल 말고 clear cut दिख रहा होगा मैं रेशियों चिलाता हुआ अशुछ दूसरा रेशियो बनाना पड़ेगा रेशियो बनाना पड़ेगा कई से पता चल जाएगा यह तो चीकता हुआ है इसमें तो कोई दिक्कती नहीं हुई रेशियो बनाना पड़ेगा तो यह कहां से अब आ जाएगी कि बनाना पड़ेगा नहीं बना पर आ लाट की तरह सोचव रिशियो बनाना पड़ेगा कर शोग को सबस्क्रद करते हैं बनाना पड़न पड़ना पड़ेगा prejudice बनाना पड़ेगा बन भी जाये गा कि नहीं जायेगा हमने क्या पता है आयसा नहीं ह geç कि बेंटेज बीकिए तो डेशियों कि अधुका डो हुगा त्थी सदय होगा कि एक जानकारी दो जग़ा कि एक जानकारी दो बार दी गई घॉल ऑगा जया तूंस अबी हम सब्पक्र्षेस को डिकतर बाट देंगे सबी कोशन को इसी के अंतरगत बाठ देंगे और तुम ले आना कोई कोशन तुम अभी मैसेज करना उसमें तुम चाहे जो कोशन दे भेजना वो इन चारों के अंतरगत आ जाएगा चीकता होगा या बनाना पड़ेगा या एक जानकारी दो बार तुम्हें कैसे पता चलेगा कि रेशियो लग जाएगा बच्चों एक जानकारी दो बार दी गई होगी अगर एक जानकारी दो बार दी गई है तो यही से रेशियो बन जाएगा चीक रहा है तो रेशियो दिया ह जाएगा यहां पर रेशियो बन जाएगा एगा दो बादी गई है तो इसी तुपा रेशियो पोर्स वाल होगा छुपा रेशियो भी सी के इसी कंतरकत आजाएगा इतना छुपा होगा कि दिखेगा यह नहीं, तो यह चार सवाल हुए, आप जरा चीटा बनाना पड़ेगा, एज जानकारी तो जगा छुपा रेशियो, आप जरा बच्चो अगर तुम नोड करते हो, तो जरा सवालों को पढ़ते जाएं, बताओ कौन कौन से सवाल है यह, प गुनी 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 दूसरा सवाल है, 6 की चाल से कंथना से के लिए निकला, 12 या पहुंचा, 80 चाल से निकला होता है, तीसरा सवाल है, एक जानकारी दो जगा अशी, 60, 80, 60, 80, 80, बन गया रेशियो, ओगनोड़, यह दूसरा है, दूसरा है, तीसरा है, उसका आगे चलो, यह दोगों चीकता है चीकता मेल रेशी ओ मेल जिओ पहला है और दूसरा है दूसरा है छुपा है छुपा है में यह तीसरा है एज जानकारी दो जगए यह दूसरा है कोई भी सवाल इसी के इंतरकट आजैगा बच्चों पहले यहां पर परसींटेज में दूसरा है यह और यहां पर परसेंटेजंग और जानकारी दी गई है चार सवालों के नतरगत हर सवाल तुम कोई सवाल ले आना बच्छो चार के नतरगत ही होगा है नज से आंगे चलाई अब आज़ो बच्चो सवालों में पहला सवाल हुआ दूसरे सवाल में हो एक लड़का स्कूल जाते समय पड़ो एक लड़का स्कूल जाते समय अपनी चाल दो बटे साथ पार्ट घटा देता है दो बटे साथ भाग घटा देता है तब उसका समय बारा मिनट बढ़ जाता है ठीक बच्चों तब उसका समय बारा मिनट बढ़ जाता है सामाने समय क्या है पहले मुझवानी करते है सौल एक सवाल अपने धंक से समझा दिया आप हर सवाल पहले मुझवानी ठीक बच्चों तो बोलो साथ से चाल स बताओ साथ मान लिया अब दो घट करके नई चाल कितनी आ गई बच्चों पांच आ गई किसी बच्चे को यह कठिन लगे अगर तो जरा भी कठिन नहीं होगा बच्चों चाल दो बटा साथ घट गई तो में जरा भी दिक्कत लगें तो एक थी एक थी दो बटे साथ घट अब बना लो बच्चों इश्यू एक ही लाइन तो बढ़ी एक थी दो बटे साथ घट गई यहीं पहुंचोंगे ना और नहीं तो सही तरीका क्या है साथ थी और कितनी बन गई बच्चों दो घट के नहीं पांच हो गई नहीं तो तुम्हें कठिन लगे तो ऐसे बना ले नरेशियो बनना चाहिए बस है ना बना लिए ना अब बताओ चाल इससे घट गई तम क्या हुआ यात्रा का समय 12 मिनट बढ़ गया अब बताओ बच्चों यहां पर भी जहां वो पहले जा रहा था वहीं अभी भी जा रहा है तो बोलो क्या कोगे दूरी क्या है बच्चों दूरी फिक्स है दूरी फिक्स है ना दूरी फिक्स है अच्छा दूरी फिक्स है और दूरी फिक्स है और चाल का रेशियो बन रहा है तब बोलो बच्चों एक टर्म दूसरा दोनों फिट बैठ रहे हैं अब बताओ रेशियो से साल हो जाएगा ना तो क्या कोगे समय का र रेसियो क्या होगा बच्चों चाल अगर यह है दूरी फिक्स है तो समय का रेसियो मापीट वाला केस है तो समय का रेसियो पांसात होगा अब बताओ समय कितना बढ़ा कितना बढ़ा दो बढ़ा यहां कितना बढ़ा बारह तो क्या कहोगे दो बराबर बारह तो एक बराबर दो बराबर 12 तो एक बराबर 6 ये क्या है बच्चों सामाने समय और ये क्या है बच्चों नया समय जैसे ये पुरानी चाल थी वैसे ही जब पल्टेगा तो ये पुरानी चाल आ जाएगी और ये नहीं चाल थी तो समझे ना बच्चों तो पुरा चाल तो समय का रेशियो 5 क्या हो जाएगा बच्चों पांच बराबरी सोगा सबको समद में आ बच्चों ये हो गया दूसरा सवाल ठीक है दोनों सवाल कि यांडियोत क्या रहा है एक आद्मि एक आद्मी कि एक आद्मी अपनी चाल एक अमी अपनी यात्रा साड़े चार गंडे में पूरी अधिवह अपनी चाल 8 किलो मिटर बढ़ाँ देता है तब यात्रा का समय 30 minute कम हो यात्रा का सामान इस समय क्या है ठीक बच्चों सुनना ध्यान से एक आदमी कहीं जा रहा है पहले कितनी देर में जाता था साड़े-चार गंटे में अगर वह अपनी चाल को 8 किलोमीटर बढ़ा दे तब क्या होता है बच्चों 30 मिनट कम लगता है तो यात्रा का सामान इस समय चाहिए है Hoop Ho second स्वाल जैसा है बोलो हैना इसमीर समांता क्या है एक पुछा क्या है पूंस जलो पांड़ा-जज़ आट जा रहा है और बच्चों यहां पड़े क्या क्या फिक्स है वह क्या डूरी फिक्स है इक ही जग्रत बहुत km 4 तो बोलो lebih गूनिय का रैशियो बन रहा है कि चानकारी होती है इक जानकारी दो जगह होती है तो बोलो समय कितना था साढ़े-चार गणटे और आप हंता कम हो गया आदा गणटा कं तो कितने एक गंट देता गंट तो साड़े चार गंटे पहले समय था आदा गंट पाम कितना ओर नों और आठ का समय का रिशीयों क्या बन गया बोलो नौर राट का माताजी दी दो बोलो बच्चो चाल अगर समय 9-8 हुआ है तो चाल 8-9 हुआ होगा अब बताओ मार पीडूई होगी अब चाल का रेशियो 8-9 हो गया आब बताओ बच्चो क्या कह रहा है यह उसकी चाल 8 बढ़ा दे तो फिर से वही बात बच्चो पहले की चाल दियो तो 8 से तुलना करो बात की चा आधिन पटाओं य आइक तुना करो एक संतर लिक्तूर जो घ। है इसे तो यहां कित्नी बढ़ी बताओं 1 एक बेगर कितना है आठ तो है ना और कितना सिंपल है बता हो अगर तुम मन से थोड़ा टेंसल लो कि क्यों हो रहा है रेसियों से है ना हमें कहीं से बता चलेगा गुना एजानकारी दो जाएगा सब वही तो है है ना आ रहा है ना समझ में उसका के चलने बच्छो अब देखो यहां मज़ा आएगा तुम्हें यहां भी नया पॉइंट सीखोगे सुनना बच्छो बड़ा मज़ा आएगा क्या कह रहा है एक की चाल सी का तीन गुना और बी का दो गुना है यदि यात्रा में बी को 24 मिनट का समय लगता है तो बताओ सी का समय है क्या होगा है एक की चाल सी का तीन गुना है और दीयों टीन बना लो हम दूरे तो अब भिया और । B का दोगुणा है एगर A की तुलना C से और A की तुलना B से हो रही है अलग अलग से तुलना हो रही है तो इसको तीन और दो के साथ मान लिया जाएगा यह चैए ये इसका दो गुणा है तो यह इसका ?", जैसका अधा होगा। ये इसका तीन गुणा है तो यह इसका तियाइ भोगा। टो यह तो बैस्हारी का हो गया। छैए तीन दो का रेशियों बन किया। है ना अगर यह मालोबी टुमने नहीं पड़ा है नकोई भी इसकते हो at mine fors 2000 अगर Bаем सकते हो इतना जो तो बहुत हैं यह तो इतना सब लोग do है तो weh by का्तिये मानें इस तो एक इतना जाएगा आज zac कुणा से लोग से ठीक नमचो एसी का तीन मुना है अब दो रेशियों बंगे बड़ो ध्यानक ना बच्चो यह लग फॉर्मिट है ए ए जो है यह भी बी सी नहीं तुम यह लगा दें ना इसे नहीं है यह नहीं है ला किया पता हुए गुणा करो और यहां पर दो गुणा कर दोगे तो बो इसी का रेशियो बन गया अब लो बच्चों यहां गया तक सभाफ इतना तो आप ये कसवाल में रेशियो मिला दिया गया कि वह बत्य बना लो उसके असल कर लेना तो यह सवाल किस का डेकरी का वहाब बोड़ाएगा डो यह नहीं किसी तरह किसी थैडिया आ पूछ रहा है अ त्यां देना बच्चो घयान ध वच्ट तो शैंडीन दो यह क्या आया वटताओ चाल से यह चाल का रेशियो ल्हुखा वगार वीगतल है कितना ल través समय चौभीस मिननेट है और को सभीस मीनुट है और ही ओजा तो बीस और सिइ का समय उचिए यह सवाल है आजहने न बच को दो एक आजे, समय प्याद्य न बच्छिए न दूरी फिक्स है, समय का चाल का राशियो दे रहा है,exist रहा है तो पहला तरीका इसका हो जाएगा, कि समय का राशियो बना लो, समय का राशियो पहले निकालो, क्यों समय के बारे पूछा जा रहा है तो समय का रेशियो निकालोगे तो यह इन तीनों का 6 आजाएगा 6 से डिवाइट करोगे एक आएगा यहां दो आएगा यहां तीन आएगा तुम्हें ऐसे टिक लगे तो ऐसे कर लो और नहीं तो यह तरिका भी जो बताए गया एक बटे पर निजया है तो एक बटाबर 12 होगा तो तीन लगावज 36 होगा यह हो गया बच्छों ऐसे निकाल लिया अब समय के बारे निदी जा रही है और दिसके बारे पूछ रहा है सोल कर लिए लेकिन अग्वा थैण्डेना यह तरीक नहीं नहीं बच्छों क्यों कई बार यह व जाएंगे अब यह दिक्कत आजाएगी कि यहां पर तब इसमें बढ़ जाएंगे दाख je वह काम कर पाणाव्जा वह सब्सक्रार काइएगा तर डेरा क। कि अगर चाहर तो अइसे करो प्रसास सबक्राइद मिना 252 Stick बीना पल्टे सौल हो जाएगा देखो यह चाल है ना तीन चाल पर समय भी का पूछा जा रहा है दिया हुआ है और दो चाल वाले का समय पूछा जा रहा है ठीक अब बताना तीन चाल पर समय कितना 24 तीन चाल पर समय कितना लगा बच्चों 24 अब बताओ एक चाल अगर हो जाएगी तो समय आठ हो जाएगा क्या अरे एक चाल हो जाएगी तो समय जादा होगा ना बच्चों यही ध्यान लखना तीन चाल पर समय अगर 24 है तो यह देखा जाता है हम लोग time and work में यह सीखेंगे एक होने पर ज़रूरी नहीं है कि डिवाइड करें यह देखा जाता है कि अगर यह एक चाल होने पर यह बढ़ेगा तो फिर डिवाइड नहीं करेंगे गुणा करेंगे ना तो तीन चाल पर समय गाएगा 24 है तो चाल कम होगी बच्चों तो समय क्या हो जाएगा जादा पड़ेगा बास समझ गया ना चाल जब निश्यत रूप से पेपर में क्या होगा चाल दे करके चाल थो न पूछ लेगा तुमसे अगर वह चाल का रेशियो दिया होगा तो समय की जानकारी पूछेगा तुमसे अब तुमसे वह पल्टवाएगा एना अगर चाल पांच रेश सबको आगे बच्चों तो मतलब क्या सीके यहां पर इस सवाल में क्या था बता हो गुए रेशियों की मिलावर दी टाइमेंट डिस्टरंस में ना देखो हर चेप्टर में यह भी संजाएंगे बटा कि यह बना कई से सवाल है ना मजा आ जाएगा तुम्हें सब याद करा जांगे बच्चों यह कोँसा दर्ब्रद का हुआ यह कौन चाब फोर्द हुआ उब प ही पे बच्ठों यह वर्द इस एक किसी समय इंदेवक्त सुलैंब एक आदमी किसी समय साथ की चाल से अपने घर से कानपूर के लिए निकला यह आधमी किसी समय कानपूर तो एक आदमी साथ की चाल से किसी समय कानपूर के लिए निकला और दो पहर 12 वजे कानपूर पहुंचा ठीक बच्छे सुबह निकला होगा किसी समय पता नहीं वहीं पूछ रहा है यह दिवा असी की चाल से चला होता तो दस बजे पहुंच जाता साथ की चाल से चला अपने घर से नजाने कब चला है तो कानपूर पहुंचा है दो पहर बारा बजे अगर वह असी की चाल से चला होता तो दस बजे पहुंच था प्राता यहां कर ले ना तब प्राता दस बजे पहुंच था अब निम्र प्रश्णों का उत्तर ने पहला सवा सबसे齐 है इसका क्या हो कि Колर्व भॉंचे 1ंग तिनुज़े पुझता झा सकते है इसका सब्सक्राइब सबढ़ करि नहीं कि शॉता है सकते हैंहां कोई सब्सक्राइबी ठीक है क्या है बताना समज़ Whamish तो अध्यान देना बच्चो ये उसका घर है ये कानपूर है क्या कहईड़ा सवाल में जब 60 की चाल से चलताए बच्चो तब यहां 12 वजे पहुंशता है और जब 80 की चाल से चलता है तो जल्दी पहुंश आएगा तब यहां 10 वजे पहुंशता है तब यहां 10 बजे पहुंचता है अब तुमसे पूछ रहा है कि निकला कितने बजे था दूरी कितनी है और उसकी चाल क्या हो कि 11 बजे पहुंचे सवाल सब को समझ में आ गया आप बताओ बच्चों पहली बात कि कैसे पता चला कि रेशियो साल होगा क्यों साल होगा तो बोलो एक टर्म फिक्स है है ना बोलो तो दूरी फिक्स है बच्चों दोनों बार वो आ कहां रहा है कानपूर इसलिए क्या है बताओ दूरी फिक्स है और चाल का रेशियो बन जा रहा है है ना इसलिए रेशियो सब लोग समझ गया अच्छा आ बताओ बच्चों चाल का रेशिय कियो बना 60-80 यानी क्या भचो तीन-चाहर हो थीन चाहर बचा बना तो समय का रेशीयो क्या शो जाएगा बच्यों दूरी फिक्स है माताजी सो रही है तो समय चाहर से तीन हब गया सब लोग समझ के बच्छों उच्छा अब बताओ, बारह बजे पहुचा, दस बजे पहुचा, तो अंतर कितने घंटे का है दोनों में, दोनों में अंतर कितने घंटे का है बच्चे, दो घंटे का, तो बोलो, दो घंटे का, तो यहां पे समय का अंतर कितना है बोलो, एक, एक बराबर, एक बराबर, दो, तो चार बराबर आट तो तीन बराबर जो हो गया सोल क्या कहेंगे बोलो चाल तीन से चार हुई तो समय चार से तीन होगा अब यहाँ पे और यहाँ पे समय कांतर है बच्चोटो जो R लो समय रह 151 Band 2 10 तो चार बराबर तो 3 बराबर सब संवें तक आगिया अब बटाओ बच्चों आठ खंटे परेगा आठ घंटे ट冷गेगा जब बारा बजए झाल बड़े गंठानी नियुकंडन को इसे बारी पूंचा है और में पहुंचा है में रहा कि निकला कितने वज़े तो बॉलो बच्चों 12 बज़े जब पहुंचा है तो कितनी यात्रा करके पहुँचा है 8 घंटे तो या तो बारह मेंसे 8 घटा दो मृफ दस बज़े का अंसर क्या हो गया बोलो बच्चों, चार बजे, चार बजे सुबह वो घर से निकला, यह सब को समझा गया बच्चों, चार बजे सुबह वो घर से निकला, यहां तक दुबारा सुनो, नोट कर लो, चाल दूरी फिक्स थी, ठीक है, चाल तीन से चार हुई, तो समय क्या हो जायेगा चार से तीन हो जाएगा बारा बिजे दוש कर अ ते जब लगा यह व ढलते ना बचे तो नहीं तो फूच्छे पूछे कि निकला कितने बजय को या तो इसो बाध हो तो इसका तो भी निकला होगा चार वजे सब लोग समझ गया तो ये एक सवाल सवाल हो गया एक सवाल की घर से निकला था चार वजे और दूसरा सवाल क्या वच्छों कि दूरी क्या होगी तो घर से गर से कानपूर की दूरी क्या होगी दो तरीके हैं बोलो क्या क्या दो तरीके 60 की चाल से चल रहा है तब कितना समय लग रहा है बोलो 8 गंटे और 80 की चाल से चल रहा है तब कितना समय लग रहा है बोलो 6 गंटे तो अगर तुमसे दूरी पूछा जाए दूरी का अंसर क्या हो जाएगा बच्चों या तो 60 गुड़े 8 कर दो और या फिर 80 गुड़े 6 कर दो सबको समझ में आ गया दो सवाल हो गए ठीक है जल्दी से लास्ट वाला फिसे सुनो बच्चों 8 गंटा कब लग रहा था जब उसकी चाल क्या थी 60 की थी 6 गंटा कब लग क्या कर दो या असी में छो ईंग चया का खुड़ा कर दो दूरी कितनी आ जाएगी बोलो 480 किलो मीटर दो सबस उसकी क्या हो कि वह ग्यारा वजे कांग पूर पहुचे तो बोलो चार वजे चलेगा ज्याने ना बच्चे ग्यारा वजे पहुचेगा चार वजे चला और ग्यारा वजे पहुचा तो बोलो समय का अंतर कितना हो गया यहाँ पर बोलो बैटा समय का अंतर कितना हो गया यहाँ पर साथ घंटे साथ घंटे का समय लगा यहाँ पे अब कितनी दूरी चलनी है बोलो 480 तो उसकी चाल क्या हो कि वो 11 बजे पहुँचे का अंसर क्या हो जाएगा बच्चों 480 बटे 7 तीन सवाल थे पहला सवाल का अंसर क्या हो गया चारसो हसी शबको आ गया वच्चे ठीक है अगले सोल में ओ किसी यात्रा को पूरा करने में A, B, C के समय का रेशियो तीन पांच च्छे का है यदि B की चाल साथ है तो A की चाल क्या होगी तो बोलो वच्चो ये बहुत असान सवाल हो गया किसी यात्रा को पूरा करने में ABC के समय का रेशियो समय का रेशियो क्या है समय का रेशियो क्या है बच्छों 3, 5, 6 का है अब B की चाल दे रहा है B की चाल कितनी है बोलो 60 की है और किस की चाल पूछ रहा है तुमसे A की चाल पूछ रहा है अब बताओ बच्चों, दो तरीके हो गए ना, अभी बताए गया सवाल, आज ही बताए गया, दो तरीके क्या, अगर तुम चाहो तो क्या दे रहा है बताओ, क्या दे रहा है बताओ, समय दे रहा है, और क्या पूछ रहा है बताओ, चाल पूछ रहा है, यह ना, तो एक तरीक करोगे तो 10 आजाएगा पांस से डिवाइट करोगे तो 6 आजाएगा और 6 से डिवाइट करोगे तो यह आगिया बच्छो आप क्या कहोगे राबर कितना है 6 बराबर कितना है साथ है तो एक बराबर दस होगा तो दस बराबर सोगा सबको सबस्क्राइब पर सुन लो समय का रेशियो यह है तो चाल का रेशियो तुम इसे एसे भी सौल कर सकते हो एक बटा तीन, एक बटा पांच, एक बटा छे, ऐसे भी सॉल कर सकते हो, लेकिन इसमें टाइम लगेगा, है ना, सीधे LCM ले लो, ये करने के बाद भी तो LCM लोगे, तो 30 LCM हो गया, 3 से डिवाइट किया 10, 5 से डिवाइट किया 6, 6 से डिवाइट किया 5, ये आ गया, अब 4 का करना कठीर हो जाएगा बच्चों, तो हम लोग क्या कर सकते हैं इसमें, हम लोग सिर्फ सीधे सीधे समय से सॉल कर सकते हैं, कैसे, देखो, समय से सॉल कर लो, पांच समय, किसका समय दिया है बच्चों, चाल किसकी दिए है, बी की, तो बोलो, पांच समय लगा ठीक बच्चों पांच समय लगा जब चाल क्या थी 60 थी पांच समय तब लगा जब चाल कितनी थी बताओ 60 अब बताओ एक समय अगर लगेगा तो चाल जादा रही होगी अरे कम समय में पहुचों के तो चाल जादा रही होगी ना बच्चों तो 60 गुड़े 5 चाल रही होगी पांच समय पर चाल कितनी थी, साथ तो एक समय पर चाल ज्यादा रही होगी तो साथ गुड़े पांच हो गया अब कितनी चाल है, कितना समय है बच्चों बोलो, कितना समय है, इसका एक बता करना है तो तीन समय पर क्या हो जाएगा बच्चों तीन समय पर इसी में तीन से डिवाइट कर दो ये हो गया अंसर सबको समझा गया पांच समय पर चाल साथ ती तो एक समय पर जादा होगी तो जादा है तो गुणा कर दिया तीन समय पर कम होगी तो तीन का भाग दिया बिना रेशियो पल्टे आसानी से सॉल्व हो सकता है सब लोग समद गया बच्चों इसके आगे चले हैं अब आजाओ यह बहुत अच्छा कोशन ज्यांदेना बच्चों अभी तक के सवालों में से सबसे अच्छे सवालों में से एक यह सवाल एक आदमी जब अपनी चाल को 20% कम कर देता है तो उसे मंजिल तक पहुंचने में 100 मिनट लगते हैं यह दिवा अपनी चाल को 25% बढ़ा दे तो उसे कितना समय लगेगा ठीक बच्चे फिर से पूरी बाद सुनो एक आदमी जब अपनी चाल को 20% कम कर देता है तो उसे मंजिल पर पहुंचने में 100 मिनट बाद वाला समय है यह दिवा अपनी चाल को 25 बढ़ा दे तो उसी यात्रा में कितना समय लगेगा ठीक वेटा यह इसमें अब देखो रेशियों से साल हो सकता है क्यों दोनों बार दोनों बार वो एकी जगह जा रहा था तो बोलो दूरी फिक्स है ना दूरी फिक्स है दूसर यहां पर जो परसेंटेज में जानकारी दे दी रही है चाल कम हुई चाल बढ़ी तो बोलो बच्चों चाल का रेशियो बन रहा है चाल का रेशियो बन रहा है दूरी फिक्स है बोलो यह है सवाल चाल का रेशियो बन रहा है तो बोलो बच्चों यह सवाल रेशियो से साल ह हो सकता है अब इस सवाल हमने ये सवाल ने थोड़ा वैल्यू बढ़लगा करेकिन शक्रेश में वीडियो हमने यह कोशन लिया उसमें थोड़ी सी डिजिट हमने बदल दी बस हैना क्योंकि समान किया भाई किसी दूसरे सवाल लेना है तो डिजिट बदल दी हमने अपनी कर दी उनको देखना पहले मुंगा तरीका बता दें दो स्टेप में सॉल्ट किया है उन्होंने हैना और हम उसी सवाल को रेशियो से ही एक ही स्टेप में सॉल्ट हो जाएका बीना पैंचलाए है ना आप महुत अच्छे सवाल है बच्चों तो देखो पहले वह तरीका देखो जो वह मतलब वीडियो में दिखाया गया था चाल बीस परसेंट कम हो गई तो बोलो बच्चो चाल सौ थी त पांच से चार हो गई अब अगर चाल पांच से चार हो गई तो समय क्या होगा चार से पांच हो जाएगा समय चार से पांच हो जाएगा ठीक ना अब क्या कहरा कोशन में बीस बजन चाल कम होने के बाद समय कितना लगता है यह ध्यान देना बच्चों यह चाल में कमी होने क बाद वाला समय है 100 मिनट तो क्या कोंगे नया समय कितना है पांच पांच बराबर 100 मिनट है तो एक बराबर 20 हुआ तो बोलो बच्चो चार बराबर 80 हुगया तो ये एक स्टेप साल हो गया है भीस पर इसन कम हो गई तो 805-4 हो गई है न तो समय क्या हो जाएगा 4 से 5 हो जाएगा यह जो समय कौन सा बताऊ बाद वाला समय है यह घटने के बाद वाला समय है na तो 5 वराबर कितना है 100 तो 1 वराबर 20 तो 4 वराबर 80 यह ओ गए अब यह पहले वाला समय आ गया आगे चले बछे तो आप क्या कह रहा है अब कह रहा है कि यह जी उसकी चाल 25% बढ़ जाए अब क्या हुआ बताओ उसकी चाल 25% बढ़ गई तो बोलो बच्चों 100 थी तो कितनी हो गई 125 यानि क्या हो गई बताओ 4 से 5 हो गई चाल 4 से 5 हो गई तो समय क्या हो जाएगा बच्चों 5 से 4 हो जाएगा 5 से 4 हो जाएगा फिर से सुनो बच्चों दूसरे केस में यह सामाने समय आ गया है यह सामाने समय आ गया अब क्या कह रहा है कि यह जी चाल 25% बढ़ जाए तो अब कितना समय लगेगा ठीक तो चाल 100 से कित प्वाँच और ये नाला समय है तो कितना और एक बराबर स्नों हुआ तो चार बराबर जो इंट हुआ यह तरीका बताये गया था वीडियो में 4-5 लाख व्यू था इसका है ना देख ले ना 27.27% उन्होंने लिखा है ना यह तरीका बता है था इतना टाइम लगता है अब देखो इसी का और रिफाइंड तरीका है ना हर सवाल लग जाएगा और कोई सवाल अगर इस तरीके से लगाना मजबूरी होगा तो ह क्या है तो समय 4-5 क्या रॉक्कि कुशन में बाद वाला समय दिया और तो 5 वराबर 100 unnatural दिया है तो एक बराबर 20 हो गया तो फाल श्तरीका जाएगा तो जेय समय 5-5 वराबर 5 बान होगा 64 हो गया यह तरीका हो गया कोशन को सॉल करने का अब इससे बहुत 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 तरीका बच्चा देखो क्या कैसे समझा अब इडा देना तो देखो कि यह बताओ चाल और समय चाल सौ थी तो बीज कम होके चाल कर दोनों चाल णयेगा फन वास्ट ऑर सेकेंड यह और दूसरे चाल कितनी बढ़ गई बताओ 25 परसेंट बढ़ गई तो सौथी और 25 बढ़ करके कितनी हो गई बोलो बच्चों 125 हो गई चाल सुनना ध्याल से चाल सौथी 20 परसेंट कम हो गई तो कितनी हो गई 80 हो गई दूसरे केस में चाल 25 बढ़ी है तो सौथी तो कितनी हो गई बता ओ एक सो पच्चेश हो गई आब अब बता बच्चो ये नई चाल ये तो पुरान हो गई हो इससे फर्स्ट केम पुरानी खह रहें और ये कह दें नहीं चाल है बता wa už बच्चो ये पुरानी चाल ही तो पुरानी जो वैल्डू है में जयसे ये रेशियो भीॐ हिरे अससी दिया है तो ए भी रेशियो ञतागती दोनों की मुलाकात दोनों की पहचा मेकि असे आप बदब सा मजहां क्यों हां इस ब्राबर ते सDavis यह कैसा जब हो गया A B 45 A C 47 तो बताओ ABC बच्चे वह सवाल हो गया 457 457 अब बताओ तो यह जब दोनों में सेम है तो चाल का क्या बन गया बताओ 80 125 चाल का क्या बन गया बताओ 80 125 चाल अगर 80 125 हो गई 5 से कड़ गया 16 से पच्चीज हो गई तो बोलो बच्चों चाल सोना सो गई तो समय 25-16 चाल लगा 75 के से पच्चिस हो गया 25 बराबर 25 बराबर 25 बराबर 100 मिनट 25 बराबर 100 मिनट तो सोले बराबर यहांसर आया चाल सो लिखाम हो जरी चाल सो पच्शा बड़ एक सो पच्छेस यह मजा आ गिया दोनों में इंसे को मंन था बराबर ना होते तो बराबर कर लेति हम दो चाल क्या बन गई 20 125 गया बच्छो पहले पहले लिचार्श शोल असी थी तो अभी कितनी हे सब्सक्राइब सब्सक्राइब जो भी कुछ छूट जाएगा वो तुम्हें यूट्यूब पे भी मिलने लगेगा अभी एक दो दिन में तो वो जो है अपना सेव वीडियो देख सकते हो सेव वीडियो में तुम्हारा डाटा तर्म खाश होगा ठीक हो इसके आगे हम लोग अकली बागते हैं अबसक्राइब झाल